6 अप्रैल से होगा शनि का नक्षत्र परिवर्तन। शतभिषा नक्षत्र से पूर्व भाद्रपद नक्षत्र में शनि रखेंगे कदम। 12 राशियों पर इसका कैसा पड़ेगा असर? शनि देंगे खुशखबरी या फिर देंगे कर्मों का फल? मिलेगा न्याय या बढ़ेंगी मुसीबतें? जानिए ज्योतिषाचार्य राकेश चतुर्वेदी से सिर्फ NMF News पर।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ Sapna Danu. स्वागत है आपका हमारे चैनल NMF News पर। मेरे साथ मौजूद हैं जाने माने ज्योतिषाचार्य राकेश चतुर्वेदी जी। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका हमारे चैनल में।
नमस्कार सपना जी, नमस्कार। नमस्कार दर्शकों, हर हर महादेव शिव शंभो।
आज की ये वीडियो है तुला राशि वालों के लिए। अक्सर आपने सुना होगा ग्रहों के राशि परिवर्तन के बारे में, लेकिन आज हम आपको शनिदेव के नक्षत्र परिवर्तन के बारे में बताएंगे, क्योंकि 6 अप्रैल से शनिदेव एक बार फिर से नक्षत्र परिवर्तन करने जा रहे हैं। और ऐसे में हम देखते हैं कि जब जब शनिदेव नक्षत्र परिवर्तन करते हैं तब तक जिंदगी, तब तब जो है जिंदगी में अच्छे बुरे बदलाव देखने को मिलते हैं, क्योंकि शनिदेव को न्याय के देवता कहते हैं और शनिदेव कर्मों को देखकर आपको फल देते हैं। ऐसे में आज हम बात करेंगे आपके स्वास्थ्य को लेके, आपके पर्सनल प्रोफेशनल लाइफ को लेके कि शनिदेव जब नक्षत्र परिवर्तन करेंगे तो उसका असर इन पर कैसे पड़ेगा। सबसे पहले तो आचार्य जी, आप हमारे दर्शकों को ये बता दीजिए कि शनिदेव के नक्षत्र परिवर्तन के बारे में कि क्या कुछ है वो।
बिल्कुल सपना जी, बहुत अच्छा प्रश्न है। पहली चीज समझ लीजिए सीधा सीधा जैसे सपना जी ने शुरुआत में कहा कि ग्रह राशियों में परिवर्तन गोचर करते हैं, ये तो सब लोग सामान्य रूप से जानते हैं, लेकिन उसके अन्यत्र भी जो सबसे महत्वपूर्ण स्थान रखता है, जिसको हम फलित ज्योतिष कहते हैं, फलित ज्योतिष में नक्षत्र का परिवर्तन बड़ा महत्वपूर्ण स्थान रखता है।
जी। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
और अब शतभिषा नक्षत्र से निकल करके शनिदेव जो हैं वह कुंभ राशि में विराजमान होते हुए ही जा रहे हैं भाद्रपद, पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र में, जो कि गुरु प्रधान नक्षत्र समझा जाता है, माना जाता है।
जी। जी।
शास्त्रों में गुरु शनि का मिलन कुछ जगहों पर शुभ तो कुछ जगहों पर अशुभ माना जाता है।
जी। अशुभ। जी।
तो इसी प्रकार से लगभग लगभग हर राशि पर फलित भी हो रहा है। तुला राशि पर भी मिश्रित प्रभाव इसका देखने को मिलेगा सपना जी।
जी। जी बिल्कुल। अब आते हैं हेल्थ को लेके बात करते हैं, क्योंकि आपकी हेल्थ है तो सब कुछ है, आपका जीवन सुखमय है। आचार्य जी, हमारे दर्शकों को बता दीजिए कि शनि के नक्षत्र परिवर्तन से हेल्थ में क्या कुछ असर पड़ने पड़ेगा।
देखिए सपना जी, अगर तुला राशि के जातकों की बात किया जाए यहाँ पर, तो जो 6 अप्रैल से लेकर के 3 अक्टूबर तक का जो कालखंड है, समय है, इस बीच थोड़ा सा तुला राशि के जातकों के लिए सावधानी बरतने की जरूरत है।
जी। जी।
उन लोगों के लिए जो ब्लड संबंधी या कह लीजिए कि पुश्तैनी या कहिए कि पुश्त दर पुश्त जो बीमारियां उनको मिलती आ रही हैं, जेनेटिक्स प्रॉब्लम जिनको हम कहते हैं, अगर किसी को है तो उसके लिए यह समय थोड़ा सा संभलने की जरूरत है।
जी। हम्म। हम्म।
जैसे मधुमेह इत्यादि, शुगर इत्यादि के रोगी हैं आप, तो आपको थोड़ा सा सतर्क रहने की जरूरत है, अपने लिए थोड़ा सा एक्स्ट्रा केयर करने की जरूरत रहेगी खाने पीने पर और बाकी चीज़ों पर।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसके साथ ही स्त्रियों में अगर किसी को सिस्ट इत्यादि है, कहीं गांठ इत्यादि है, तो सर्जरी इत्यादि की संभावना संपूर्ण रूप से इस बीच बन रही है।
हम्म। जी। हम्म।
तो थोड़ा सा संभल कर और सतर्कता के साथ निर्णय लीजिएगा, उचित डॉक्टरी सलाह जरूर लीजिएगा। और हाँ, इस बीच खाने पीने पर बहुत ज़्यादा सावधानी बरतनी है, क्योंकि उदर रोग संबंधी और जो कहते हैं बीमारियों का जड़ जो है वह पेट ही है, तो इसमें आपको खाने पीने से संबंधित बहुत ज़्यादा बर्ताव करना रहेगा।
जी।
सपना जी।
जी बिल्कुल, ये बात की हमने हेल्थ को लेके। अब आते हैं हेल्थ के बाद जो कि बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है, वो है आपका पर्सनल लाइफ, यानी कि आपका वैवाहिक जीवन, आपकी लव लाइफ, क्या कुछ इसका असर देखने को मिल सकता है इस दौरान आचार्य जी?
देखिए सपना जी, वैवाहिक पर्सनल लाइफ में या वैवाहिक जीवन में अगर चर्चा होगी इस गोचर की, तो दर्शकों आप सबको बता दें कि तुला प्रधान राशि आप हैं, यानी शुक्र प्रधान राशि है, तुला जो है शुक्र प्रधान राशि है और शुक्र की शनि से बड़ी अच्छी मित्रता है।
जी। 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 जी।
यूं तो कहिए कि गुरु से किसी की शत्रुता नहीं है, लेकिन शनि गुरु का प्रभाव, शनि और शुक्र का प्रभाव जब मिल जाएगा तो गुरु जो है थोड़ा सा विपरीत फल देंगे, यानी कि नक्षत्र जो है विपरीत फल देगा यहाँ पर।
जी। हम्म। हम्म। जी।
तो ऐसे में आपका चारित्रिक भटकाव होना, शनि शुक्र का मिलन जो है, यानी कि भाई तुला का प्रभाव विशेष रूप से शुक्र के अधीनस्थ आता है, तो शनि का यह गोचर है, परिवर्तन है, और शनि का परिवर्तन जो हो रहा है वह हो रहा है गुरु के नक्षत्र में।
जी। जी। हम्म। जी। हम्म।
तो ऐसी परिस्थितियों में चारित्रिक भटकाव, घर में भोजन ना पसंद आना, यानी कि घर की चीज़ पसंद नहीं आना, बाहर अपने भटकाव पर नियंत्रण ना पाने की वजह से अपमानित होना, रिश्ते खराब होना, यह आपको देखने को मिलेगा।
हम्म। जी। हम्म।
अगर आप चारित्रिक रूप से अपने आप को नियंत्रित नहीं करेंगे तो तुला राशि के जातकों के लिए समस्याएं उत्पन्न होंगी और पर्सनल संबंधों में दूरियां बढ़ती जाएंगी दिन ब दिन। जैसे जैसे यह गोचर बीतेगा सपना जी, वैसे वैसे दूरियां और ज्यादा बढ़ जाएंगी।
यानी कि पर्सनल लाइफ को लेके जो है इन्हें बहुत ज़्यादा सावधान रहना है, फूक फूक कर आपको कदम आगे बढ़ाना है। अब आते हैं हेल्थ और पर्सनल लाइफ के बाद प्रोफेशनल लाइफ पर। जो लोग चाहे स्टूडेंट हैं या फिर कह लें व्यवसाय कर रहे हैं, नौकरी कर रहे हैं, उन लोगों पर इसका क्या असर पड़ेगा?
देखिए, विद्यार्थी जीवन के लिए अद्भुत चमत्कारी प्रभाव रहेगा।
जी। हम्म।
क्योंकि गुरु के घर में शनि जा रहे हैं, शनि भी कर्म प्रधान है, गुरु ज्ञान के स्वामित्व करते हैं।
जी। हम्म। जी।
ऐसी परिस्थितियों में वह विद्यार्थी, वह तुला राशि के जातक जो डेडिकेटेड अपने लक्ष्य पर लगे हुए हैं, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, उच्च शिक्षा ग्रहण करने के लिए प्रयास कर रहे हैं, विदेशों में शिक्षा ग्रहण करने के लिए प्रयास कर रहे हैं, उन सभी के लिए यह दौर जो रहेगा 6 अप्रैल से लेकर 2 अक्टूबर तक, इस बीच उनके सफलता के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे।
हम्म। जी। हम्म। जी। हम्म।
यानी कि इस बीच आप प्रयास करेंगे, चाहे उच्च शिक्षा का, चाहे आप कॉम्पिटिटिव परीक्षा इत्यादि देंगे या फिर विदेश में प्रयत्नशील रहेंगे, वहाँ पर हर किसी तरीके से आपको शुभता मिल रहा है।
जी।
इसके अन्यत्र व्यवसायिक दृष्टिकोण से देखा जाए तो व्यवसायिक दृष्टिकोण से इस बीच खर्चे ज़्यादा होंगे, व्यय बढ़ेगा, पैसे का विवादित होना, पैसे का फंसना, अटकना, अपने ज्ञान का अहम ज़्यादा होकर के आप कोई ऐसा निर्णय ले लेंगे जहां पैसे बहुत ज़्यादा ब्लॉकेज आ जाएंगे और आर्थिक तंगी का भी शिकार आपको होना पड़ सकता है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। जी। हम्म।
नौकरी पेशा लोगों के लिए यह समय मिला जुला रहेगा। अगर आप अपने कर्म में ईमानदारी करते हुए बढ़ेंगे तो आपके लिए कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन बहुत जल्दी बड़े पद की और पैसे में बहुत बड़े जंप की उम्मीद करेंगे और उसको लक्ष्य रखते हुए आप परिवर्तन करेंगे इस बीच, तो आपको मुसीबत उठाना पड़ सकता है।
जी। जी। जी आचार्य जी, न्यायिक के दृष्टि से अगर देखें, क्योंकि शनिदेव को न्याय का देवता कहा जाता है, जो लोग लंबे वक्त से कोर्ट कचहरी के चक्कर लगा रहे हैं उनको न्याय नहीं मिल रहा है, ऐसे में ये समय इनके लिए कैसा रहेगा, ये कालखंड कैसा रहेगा इनके लिए?
देखिए, न्यायिक दृष्टिकोण से तुला राशि वालों के लिए यह समय बहुत अच्छा है।
जी। जी।
इस कालखंड में अगर कहीं से भी प्रॉपर्टी का विवाद था या कोई लीगल केस था या फिर किसी तरीके से किसी ने आपको गलत कहीं फंसाया था या फिर लीगलिटीज भी छोड़िए, कानूनी पहलू ना हुआ हो, ऑफिस कार्यालय में किसी ने आपके खिलाफ षड्यंत्र करके आपको फंसाया हुआ है, तो वहाँ भी आपके पक्ष में फैसला आएगा, लाभ आपको होगा।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
यानी कि न्यायिक पक्ष जो है तुला राशि के जातकों के लिए अद्भुत मजबूत होने वाला है इस नक्षत्र गोचर में।
जी। जी बिल्कुल आचार्य जी, आपने हमारे दर्शकों को बताया इनके हेल्थ को लेके, पर्सनल प्रोफेशनल लाइफ को लेके और साथ ही न्यायिक दृष्टि से भी हमारे दर्शकों को बताया। अब आते हैं जाने से पहले एक उचित उपाय पर।
देखिए, तुला राशि के जातकों के लिए सबसे बड़ा जो नियंत्रण करने की जरूरत है वो इनके बढ़ा चढ़ा के बोलने की आदत को।
हम्म। जी।
रहेगा दस रुपये, बोलेंगे दस लाख की बात करेंगे।
हम्म।
तो कई जगहों पर इन्हें स्टेटस बनाने के लिए या अपनी बात को सच करने के लिए अतिशय खर्चीला होना पड़ता है और बाद में इनको कर्ज लेने तक की नौबत आ जाती है।
<laughs> जी। जी। हम्म।
तो जीवन में अगर बैलेंस बनाना है, लक्ष्मी की प्राप्ति करना है, स्थिर लक्ष्मी की प्राप्ति करना है और जीवन को सुखमय बनाना है तो एक चमत्कारी उपाय कर लीजिए।
हम्म। जी।
क्या करना है आपको?
शहद मिला लीजिए सपना जी, शहद लीजिए, शुद्ध शहद मिल जाए ग्रामीण एरियो में, और आप तो शुद्ध पहाड़ क्षेत्र से हैं तो वहाँ तो और शुद्ध शहद मिलती है, तो अगर शुद्ध शहद कहीं से मिल जाए तो उसको लीजिए, जल में मिलाइए, गंगा जल में मिलाइए, अगर गंगा जल पड़ा हुआ है, नहीं तो शुद्ध जल लीजिए हैंडपंप का, और उसमें मिलाइए और ले जा कर के शिवलिंग पर सोमवार और शनिवार अभिषेक कर दीजिए।
हम्म। हम्म। जी। <laughs> जी, बिल्कुल। हाँ। हम्म। हम्म। जी। हम्म। जी।
कोई मंत्र की जरूरत नहीं, बस समर्पण रहे कि आप मेरे गुरु हैं, आप मेरे इष्ट हैं, आप मेरे ईश्वर हैं, जो कुछ है अब आपके हाथ है, मेरा जीवन, मेरे जीवन के लक्ष्य, मेरे जीवन की बागडोर, इस भावना से अर्पण करिए।
हम्म। जी।
जितनी धार गिरेगी प्रभु पर, भगवान भोलेनाथ पर, उतना ही अक्षय वरदान आपको मिलेगा।
हम्म।
आपके जीवन में कभी किसी चीज की कमी नहीं महसूस होगी सपना जी।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद आचार्य जी आपका, आपने हमारे दर्शकों को बहुत अच्छी तरीके से बताया। उम्मीद करती हूँ दर्शकों को ये वीडियो पसंद आई हो। अभी के लिए दीजिए इजाज़त, मिलते हैं अगली वीडियो में एक और नई राशि के साथ। नमस्कार।